जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। मकर राशि वाले जातक जनवरी के महीने में क्या विशेष उपाय करें, आज हम इस अंक में बताएंगे। और समस्त मकर राशि वाले जातकों को हमारी तरफ से नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस अंक में बताए गए उपाय जिन जातकों की जन्म से मकर राशि है कैप्रिकॉर्न, वही उपाय करें। जिनका लग्न है या पुकारते नाम से जिनकी राशि बनती है वो भी ये उपाय करें। हर महीने कोई ना कोई ग्रह बदलते हैं और जब ग्रह बदलते हैं तो बदलते ग्रहों का प्रभाव हमारे जीवन के ऊपर अच्छा खासा आता है। तो हमें उन उपायों से सावधानी मिल जाती है जो हमारे लिए ग्रह कमजोर होते हैं। एक नज़र देखें कि कौन-कौन से ग्रह जनवरी के महीने में सन 2023 के बदल रहे हैं। सूर्य 14 जनवरी से मकर राशि में आ जाएंगे। आपकी मकर राशि है उसी में पदार्पण करेंगे। हालांकि शनि और सूर्य का मेल नहीं है, शत्रुता है, लेकिन फिर भी डरने की कोई बात नहीं है। उस दिन मकर संक्रांति भी रहेगी। मंगल वृषभ में रहेंगे, बुध महीना भर धनु में रहेंगे, बृहस्पति मीन में रहेंगे, शुक्र 22 तारीख को 22 जनवरी को कुंभ राशि में और शनि आपकी राशि के स्वामी वो मकर से निकल करके 17 जनवरी को वो भी कुंभ में पदार्पण कर जाएंगे। राहु केतु का कोई राशि परिवर्तन नहीं है। अब देखिएगा, हम बात करते हैं मकर राशि के बारे में। आपकी राशि बड़ी अच्छी राशि है, बहुत दिल के धनी लोग हैं आप, लेकिन कई बार जीवन में कुछ दुर्घटनाओं का शिकार होना आपको पड़ता है, जैसे मन टूट जाना, प्रेम में असफलताएं प्राप्त हो जाना, किसी से धोखे की प्राप्ति हो जाना, इस प्रकार की चीज़ें कहीं आपके जीवन में भरी रहती हैं। एलर्जिक समस्याएं आपके संग रह सकती हैं, चेस्ट आपकी कमज़ोर रह सकती है। कुछ मकर राशि का स्वभाव होता है कई बार ऐसा। कुछ तारीखें हैं जनवरी के महीने में जिन तारीखों में हमें थोड़ा सावधान रहना है। 2 जनवरी, 10, 11, 12, 20, 21, 28 और 29 जनवरी में हम थोड़ा प्रेम से काम लें, पूरा दिन प्रेम से व्यतीत करने का प्रयास करें। सेहत और व्यापार, जनवरी का महीना आपके लिए अच्छा जाना चाहिए।
जॉब में सुधार, खर्च यानी कि कर्ज या कह लें खर्च और शत्रु पर पैनी निगाह रखें, सावधान रहें। अपनों से मान सम्मान और प्रेम अच्छा मिलेगा। किसी बिगड़े दोस्त से अच्छी दोस्ती भी हो सकती है। खोया हुआ कोई कार्य या मन में आ जाता है ये तो होगा ही नहीं, वो वाली बात कहीं ना कहीं जनवरी में आपके लिए शुभ हो सकती है। खैर, कल क्या हो भगवान से बेहतर कोई नहीं जानता। तो आइए कल को और सुंदर बनाने के लिए हम आपको बताते हैं कुछ उपाय। उपाय में अब आपकी राशि है मकर, स्वामी है शनि, तो हमें क्या करना चाहिए? शनिवार की संध्या को शनि देव के सामने धूप दीप अर्पण करें, चार बत्ती का या सात बत्ती का दीप लगावें और उनके श्री चरणों में बैठ करके ओम शम शनिश्चराय नमः या शनि चालीसा का तीन शनिवार जनवरी में पाठ करें। सुबह के समय बरगद, पीपल, उसमें मीठा जल, काला तिल मिला करके दें और साथ में उनके चरणों को प्रणाम करें। इससे भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आप भोजन में बात कर लेते हैं, जामुन, काला चना, बथुआ, राई, हरड़ और साथ में अखरोट, इन चीज़ों में शनि का वास होता है। तो आप इन चीज़ों का सेवन खासतौर से शनिवार के दिन करें, शनि भी प्रबल होंगे, सेहत के लिए भी अच्छा रहेगा। अपनी रसोई में लोहे की कढ़ाई का प्रयोग करें शनिवार के दिन। आयरन की प्राप्ति होती है, शरीर हष्ट-पुष्ट मजबूत होता। अब तो ये सब चीज़ें हम लोग भूलते जा रहे हैं, छूटती जा रही हैं, लेकिन जिनके, जिनकी राशि वास्तव में मकर है तो उन्हें तो लोहे की कढ़ाई का प्रयोग करना चाहिए। हाँ, खट्टी चीज़ें लोहे की कढ़ाई में नहीं बनाई जाती, इस बात का आप लोग ध्यान रखें। ग्यारह मुखी के तीन रुद्राक्ष पहनना या दस मुखी के तीन रुद्राक्ष पहनना आपके लिए शुभ रहेगा। एक सौ चौदह मुखी रुद्राक्ष पहनना आपके लिए शुभ रहेगा। और सुंदरकांड पढ़ना खास तौर से शनिवार के दिन आपके लिए अति उत्तम उपहार की तरह होगा। आप किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर के सुंदरकांड का पाठ करेंगे, बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। और शनिवार को शास्त्रीय संगीत सुनने से भी शनि प्रबल होते हैं। अब आप कहेंगे कैसी बात कर रहे हैं, हम बताते हैं। शनि और शुक्र आपस में मित्र हैं। शुक्र जैसे जैसे संगीत बढ़ता है, बुध भी और शुक्र भी डेवलप होते हैं। शनि में विकसित होती विकास आएगा और कहीं ना कहीं आत्मा सो परमात्मा। शास्त्रीय संगीत वैसे भी बड़ा अच्छा सुगम संगीत होता है, तो आप उसको सुनने का प्रयास करें। और एक उपाय और, शनिवार के दिन जहाँ भी आप अपने घर में कूड़ा करकट डालते हैं, डस्टबिन है, उस दिन वो ठटासस भरा ना रहे। शनिवार वैसे तो कभी भी ऐसा नहीं, हम खाली कर देते हैं ना देर सवेर सुबह के समय या कभी भी, लेकिन शनिवार के दिन कूड़ा करकट आपके घर में कतई नहीं होना चाहिए। डस्टबिन खाली रहें, साफ स्वच्छ रहें, अच्छी प्रबलता आपको प्राप्त होगी। तो ये हमने आपको उपाय बताए जिनकी मकर राशि है, प्रेम पूर्वक करिएगा। जनवरी के महीने के उपाय हैं, फैब के आगे सुन लीजिए, उन्हें भी करिएगा। हमने मेष से मीन राशि तक के समस्त उपाय बताए हैं। हो सकता है आपके घर में किसी की कोई और राशि हो, आपके मित्र की कोई और राशि हो, तो उनसे भी कहें वो अपनी राशियों से संबंधित उपाय करें। सन 2022 में जो हुआ, कहीं किसी को कुछ प्राप्त नहीं हुआ, कहीं किसी से कुछ बिछड़ गया, खो गया। सन 2023 आप सबके लिए शुभकारी हो, मंगलकारी हो, ऐसी हम भगवान से प्रार्थना करते हैं और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम करते हैं। जय जय अम्बे।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।